हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैं आपके लिए बहुत खूबसूरत सा नीटिंग पैटर्न लेके आई हूँ। आप इसे स्वेटर में, जैकेट में, कार्डिगन में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसको अप्लाई कर सकती हैं। बहुत प्यारा है, देखिए बहुत सुंदर है। और आप किसी भी कलर कॉम्बिनेशन में आप इसको बनाएं, कोई भी कलर लें, बहुत खिल के आती है ये बुनाई। इसमें मैंने नौ प्लस वन, नौ प्लस वन के मल्टीपल में फंदे लिए हैं। आपका जो भी प्रोजेक्ट है आप उसमें इसी हिसाब से फंदे ले लें और हम इसको बनाएंगे। आप देखिए कितने अच्छे से इसकी बुनाई खिल के आ रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और प्लीज़ सभी लोगों में, अपने फ्रेंड्स में शेयर करना। चलिए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपना डिज़ाइन बनाना। तो देखिए पहला फंदा मैं बिना बुना ले लूँगी। पहला फंदा बिना बुना ले लिया, धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, और यहाँ पर मैं चार फंदे उल्टे बुनूंगी। दो, तीन, चार। चार फंदे मैंने उल्टे बुन लिए, धागा पीछे की तरफ करेंगे। अब इधर से इन दो फंदों का एक करेंगे, इन दो फंदों का एक करेंगे इधर की तरफ से। दो का एक कर लिया मैंने। अब ये जो फंदा है इसमें से हम कई सारे स्टिच निकालेंगे। तो देखेंगे कितने स्टिच लेने हैं हमें। एक, एक बार ऐसे ऊन सिलाई पे लपेटेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये हमने सात फंदे बना लिए हैं। देखिए अब इधर के जो फंदे हैं इनको इस तरीके से करेंगे और यहाँ पर भी दो का एक करेंगे इस तरीके से। धागा अपनी तरफ, यहाँ पर मैं पांच फंदे उल्टे करूंगी। दो फंदे उल्टे बुन लिए, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे मैंने उल्टे बुन लिए हैं, धागा पीछे करेंगे। अब इन दो फंदों का दो का एक करेंगे इधर से। इस फंदे में से हम सात फंदे फिर से बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे बना लिए मैंने एक, एक ही फंदे से। अब इन दो फंदों को दो का एक करेंगे। दो का एक कर लिया, धागा अपनी तरफ, फिर पांच फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे मैंने उल्टे बुन लिए हैं, धागा पीछे। अब इन दो फंदों को दो का एक करेंगे इधर से। दो का एक कर लिया, धागा अपनी तरफ, सॉरी धागा पीछे रखेंगे और इस फंदे में से हम सात स्टिच बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे बना लिए मैंने। अब इन दो का एक करेंगे, इन दो फंदों का दो का एक करेंगे।
दो का एक कर लिया, धागा अपनी तरफ़, और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। चार फंदे मैंने उल्टे बुन लिए हैं। ये दो फंदे हमारे साइड के लिए हैं तो इनको भी मैं एक को उल्टा बुनूँगी, धागा पीछे करके एक को, लास्ट फंदे को सीधा बुनूँगी। देखिए, हमारी फ़र्स्ट हो गई। रॉन्ग साइड आएँगे। रॉन्ग साइड हमें सभी फंदों को उल्टा बुनना है। पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे और सभी फंदों को उल्टा बुनना है। जो फंदे हमने ये एक फंदे से सात बनाए थे, उनको भी अलग अलग करके सभी को उल्टा बुनना है। देखिए इस तरीके से सबको अलग अलग करके बुनना है। सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। हमने अपनी रॉन्ग साइड कंप्लीट कर ली है, रॉन्ग सिलाई। अब हम राइट साइड आएँगे। देखिए राइट साइड हमें पहला फंदा बिना बुना ले लेना है और सेकंड फंदे को हम सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ करेंगे। पहले हमने यहाँ पर चार उल्टे फंदे बुने थे, अब हम तीन बुनेंगे। एक, दो, तीन। तीन उल्टे फंदे बुन लिए। अब हम इन दो फंदों को एक उल्टा फंदा और एक ये सीधा फंदा, इनको दो का एक करेंगे। धागा पीछे ले जाएँगे, दो का एक करेंगे। अब जो फंदे हमने यहाँ पर सेवन स्टिच बनाए थे, एक फंदे में से जो हमने सात फंदे बनाए थे, उनको सीधा सीधा बुनेंगे। ये हमने सात फंदे बुन लिए हैं। अब आप इधर देखेंगे कि हमने यहाँ पर दो का एक किया था, तो इधर भी हम दो का एक करेंगे। एक उल्टा फंदा लेंगे और एक ये सीधा वाला फंदा। धागा अपनी तरफ़, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे उल्टे कर लिए, धागा पीछे, एक उल्टा फंदा लेंगे और एक ये ये वाला फंदा लेंगे जहाँ पर हमने पहले दो का एक किया था। यहाँ पर दो का एक करेंगे। इन सेवन स्टिच को हम सीधा बुनेंगे, जो हमने एक फंदे में से सेवन स्टिच बनाए थे। देखिए अब इधर आ गए, दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़, तीन फंदे उल्टे बनाएँगे। तीन फंदे उल्टे बना लिए। अब हम एक उल्टा फंदा लेंगे और एक ये सीधा वाला, इनका दो का एक करेंगे। अब ये हमारे सेवन स्टिच आ गए।
इस फंदे को और एक उल्टे फंदे को हम दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ। देखिए तीन फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं और ये दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा हैं जो हमने साइड के लिए रखे हैं। हमारी ये रो कंप्लीट हो गई। उल्टी तरफ से सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए राइट साइड फिर से हमें क्या करना है, पहला फंदा उतार लेंगे बिना बुना और सेकंड फंदे को सीधा बुनेंगे इस तरीके से। धागा अपनी तरफ करेंगे। पहले हमने तीन फंदे यहाँ पर उल्टे बुने थे, इस बार हम दो बुनेंगे। दो फंदे हमने उल्टे बुन दिए, एक ये वाला उल्टा फंदा और एक इस फंदे को हम दो का एक करेंगे। देखिए, और ये जो सेवन स्टिच है हमारे, इनको सीधा बुनेंगे। एक ये उल्टा वाला फंदा और एक ये वाला फंदा हम दो का एक करेंगे इस तरीके से। बीच में हमारे देखिए एक ही फंदा बचा है ये हमारा बीच में, तो और अब हम धागा पीछे करेंगे और इनको दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया। इन सेवन स्टिच को सीधा बुनेंगे। इस फंदे को हम इस तरह घुमाएंगे, एक उल्टा फंदा और एक इस फंदे को दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा और इन दो फंदों को दो का एक करेंगे। ये हमारे सेवन स्टिच आ गए। इनको सीधा बुनेंगे। देखिए इस फन, इन दो फंदों को दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ। देखिए हमारा पैटर्न बनने लगा है ये। उल्टी साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। सभी फंदों को रॉन्ग साइड से उल्टा बुनेंगे। देखिए हम राइट साइड आ गए हैं। अब हम हम देखेंगे कि जो हमने यहाँ पर पांच पांच उल्टे फंदे रखे थे, यहाँ पर पांच, यहाँ पर पांच, तो हम कम करते हुए यहाँ पर हमारा एक उल्टा फंदा बचा है। ये ये वाला एक उल्टा फंदा बचा है, यहाँ पर भी एक उल्टा फंदा बचा है और इधर भी हमारे कम हो गए। तो अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से हम अपना सेकंड सेकंड जो ये डिजाइन है उसको शुरू करेंगे। पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे, धागा पीछे एक फंदा बुना हुआ लेंगे, धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा फंदा। अब ये जो हमारे सीधे फंदे थे, देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर सीधे फंदे हैं। तो ये जो हमारा एक उल्टा फंदा है, इस उल्टे फंदे में से हमें तीन फंदे बनाने हैं। एक, दो, तीन। तीन फंदे हमने उल्टे बना लिए। ये जो हमारे सेवन स्टिच थे सीधे वाले, और एक ही हमारा जिससे हम दो दो का एक करते आ रहे थे, वो है ये वाला फंदा और एक हमारा इधर है। तो हम ये क्या करेंगे, इधर दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया, धागा अपनी तरफ़, बीच के फंदों को उल्टा बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। पाँच हमारे उल्टे फंदे हो गए। इधर देखिए, ये जो दो सीधे फंदे दिख रहे हैं आपको, इनको हम दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया। ये जो हमारा एक उल्टा फंदा बचा था बीच का ये वाला, इसमें से हम सेवन स्टिच बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात स्टिच बना लिए हमने। यहाँ पर इधर दो का एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे। पाँच फंदे हमने उल्टे बना लिए यहाँ पर। इन फंदों को दो का एक करेंगे। ये हमारा उल्टा फंदा बचा एक, इधर देखिए। अब इसमें से हम सेवन स्टिच बनाएँगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात हो गए। इधर दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़, पाँच फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे उल्टे बुन लिए, धागा पीछे। यहाँ पर इन दो का एक करेंगे, दो का एक कर दिया। अब इस फंदे में से हम तीन फंदे बनाएँगे, एक, दो, तीन। धागा अपनी तरफ़, इनको उल्टा बुनेंगे। देखिए, उल्टी तरफ़ से हमें सभी फंदों को उल्टा बुनना है। ये जो हमने सेवन स्टिच बनाए हैं एक स्टिच में से, तो उनको भी हम सभी को उल्टा बुनेंगे इस तरीके से।
सभी फंदों को हमने उल्टा बुन लिया। राइट साइड आएँगे, पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे, दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे। ये फंदा हमारा उल्टा है, ये फंदा हमारा उल्टा है, धागा पीछे। जो हमने तीन फंदे बढ़ाए थे उनको सीधा बुनेंगे। जो हमारे सेवन स्टिच थे यहाँ पर, देखिए एक इधर से घटा दिया, एक इधर से घटा दिया और ये पांच हमारे उल्टे हैं। अब हम इन्हें इधर से दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, इधर से दो का एक। जो हमने एक स्टिच से सेवन स्टिच बनाए थे उनको सीधा बुनेंगे। देखिए इधर दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, इधर दो का एक। सभी फंदों को सीधा बुनेंगे बीच वालों को। इधर देखिए यहाँ पर हम दो का एक करेंगे। जो हम उल्टे फंदे बनाते हैं उन्हें हर बार हम दो का एक करते हैं और एक ही हमारा सीधा फंदा चलता है। धागा पीछे, एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा, दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ, सॉरी धागा पीछे, इन तीन फंदों को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ और ये लास्ट के तीन स्टिच उल्टे बुनेंगे। देखिए हमारा पैटर्न बनने लगा है। ये उल्टी तरफ से हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। राइट साइड आ गए, पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे। देखिए ये हमारे तीन फंदे सीधे हैं, तीन फंदे सीधे बुन लिए। अब इधर हम दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया, धागा अपनी तरफ़, ये एक फंदा हमारा उल्टा बचा। धागा पीछे, इन फंदों को दो का एक करेंगे। धागा अपनी, सॉरी, धागा पीछे, और ये जो सेवन स्टिच हमने बनाए थे, इनको सीधा बुनेंगे। इधर हम दो का एक करेंगे, एक उल्टा फंदा लेते हुए इधर धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, इधर भी दो का एक, सेवन स्टिच सीधे बुनेंगे। इधर हम दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उल्टा, इधर भी दो का एक, फिर तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। तीन फंदे सीधे बुनने के बाद ये हमारे लास्ट के तीन फंदे उल्टे। देखिए हमारा ये पैटर्न बनने लगा है। ये हमारा एक कंप्लीट हो गया है, सेकंड वाला ये चल रहा है। इसी तरीके से हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं। उल्टी तरफ़ से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। देखिए यहाँ पर जो हम उल्टे फंदे बना रहे थे ये वाले, तो यहाँ पर हमारा अब यहाँ पर एक लास्ट उल्टा फंदा बचा है, एक यहाँ पर बचा है और एक यहाँ पर बचा है। तो अब हमें क्या करना है, देखिए यहाँ से हम नया डिजाइन शुरू करेंगे। पहला फंदा बिना बुना लेंगे, एक फंदा सीधा। अब ये जो हमने तीन फंदे बनाए थे डिजाइन वाले, ये तो हमारा उल्टा था पहले का, और ये जो तीन फंदे हमने यहाँ पर बनाए हैं इनको उल्टा बुनेंगे। उल्टा बुन लिया हमने, दो फंदों को धागा पीछे करेंगे और एक ये जो फंदा है इसको दो का एक करेंगे। दो का एक कर दिया। जो हमारा एक ये उल्टा फंदा बचा है, ये जो उल्टे फंदे बन रहे थे हमारे, ये उल्टा फंदा बचा है, तो इसमें से हमें सेवन स्टिच बनाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सेवन स्टिच बना लिए। अब हमें इस फंदे को इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ पर दो का एक करना है। बीच के पांच फंदे जो हैं इस पैटर्न के ऊपर के जो यहाँ के सीधे फंदे हैं, वहाँ पर हमें पांच फंदे उल्टे बुन लिए हैं। तीन, चार, पांच फंदे हमने यहाँ पर उल्टे बुन लिए। इधर इन दो फंदों को दो का एक करेंगे इस तरीके से। सलाई के घुमाव का ध्यान रखें, इधर से हमें इधर को घुमानी है सलाई, इधर से हमें इधर को घुमानी है। ये जो हमारा लास्ट का एक उल्टा फंदा बचा है इसमें से हमें सेवन स्टिच बनाने हैं। तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे बना लिए। अब इस फंदे को हम ऐसे पलटेंगे और दो का एक करेंगे। यहाँ पर पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे। जो हमारे सीधे फंदे थे उनके उनको अब हमें उल्टा बनाना है। चार, पाँच पाँच फंदे उल्टे बना लिए, धागा पीछे। इन दो फंदों को दो का एक करेंगे। ये हमारा उल्टा फंदा बचा एक यहाँ पर। इसमें से हमें सेवन स्टिच बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात स्टिच बना लिए हमने। इधर दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़ सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए हमारा ये वाला जो डिज़ाइन है, ये हमारा पूरा बन गया है। इस तरीके से देखिए। यह वाला हमारा सेकंड वाला बनने अब बंद हो रहा है, थर्ड वाला शुरू हो रहा है। तो इसी पैटर्न को हम आगे रिपीट करते चले जाएँगे। इसी को बार बार दोहराते चले जाएँगे, जितना भी बड़ा आपको अपना प्रोजेक्ट बनाना है तो उसी में इसको दोहराते चले जाएँ।